मारवाडी मीडिय आप देख रहे हैं लंबे समय के बाद करीब दो हफतों के बाद एक बार फिर मानसून सक्रिय हुआ है बीते 24 गंटों के दोरान पूर्वी राजस्तान के साथ साथ पश्ची मी राजस्तान के भी कई जगों पर बारिस के समाचार मिले हैं नागोर जिले का नजर आप देख रहे हैं जहां सुब़ सुब़ आज मोसम पलट चुका है काली घटाएं च्छा गई है और हलकी से मध्धन दर्जे की बारिस की सुरुवात भी हो चुकी है मोसम इभाग ने कहा है कि अगले 24 घंटों के दोरान राजिस्तान पर मांसुन सक्रिय होगा इस दोरान पस्ची मी राजिस्तान के भी कई जिलों में आज बारिस का दोर देखने को मिलेगा मोसम इभाग के अनुसार आज गंगा नगर, हनुमानगर, चुरू, बिकानेर, नागोर यहाँ पर बारिस की संभावना है लंबे समय के बाद राजिस्तान के उत्री पस्ची मी जिलों में काले घने बादल दिखाई दे रहे हैं आज मोसम इभाग ने अजमेर, बांसवाडा, बारन, भीलवाडा, बुंदी, चितोडगड, डुंगरपूर, जैपूर, जहलवाड, जुनजिनू, करोली, कोटा, सिक्कर, सिरोही, टोंक और उदेपूर जिलों में मेग, गरजन और आकासी बिजली चमकने को लेकर यलो अल